तो Shravasti जनपद के मल्हीपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत सरहदी ग्राम पंचायत कलकलवा के राप्ती नदी के किनारे बने प्राथमिक विद्यालय के करीब बूढ़ी राप्ती में शुक्रवार की सुबह एक सौ चरवाहों को उतराता हुआ दिखाई दिया, जिस पर घटना की सूचना पुलिस को दी गई। जानकारी मिलते ही थाना प्रभारी निरीक्षक मल्हीपुर रामपाल यादव पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचकर गोताखोरों की मदद से शव को नदी से बाहर निकलवाया। काफी देर तक शव का शिनाख्त करवाने पर दुर्गापुरवा निवासी मुन्ना लाल की पुत्री धीराजा के रूप में हुई। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस अधीक्षक प्राची सिंह, क्षेत्राधिकारी Bhinga Atul Chaubey, crime crime branch inspector Nirbhay Singh ने घटना स्थल पहुंचकर जानकारी ली। साथ ही फॉरेंसिक टीम को भी जांच में लगाई गई है। मृतका का शिनाख्त कराने के बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मृतका के पिता के अनुसार बुधवार की शाम को मोबाइल के लिए मृतका व उसकी मां मंझली से मुन्नालाल से काफ़ी विवाद हुआ था, जिससे क्षुब्ध मां बेटी घर से गायब हो गई थी, जिसके बाद शुक्रवार को बेटी का शव बरामद हो गया, लेकिन उसकी मां का अभी भी पता नहीं चल पाया है। बहरहाल पुलिस मामले की जांच पड़ताल पर छानबीन में जुटी हुई है। हालांकि पुलिस अधीक्षक प्राची सिंह ने बताया है कि किशोरी के शव पर कहीं भी किसी की चोट के निशान नहीं पाए गए हैं। फिलहाल शव पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद मौत के कारणों का पता चलने के बाद अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।
आज लगभग ग्यारह बज के पचास मिनट पे कलकलवा गांव पड़ता है थाना मल्हीपुर के अंतर्गत, वहां से एक डेड बॉडी की सूचना मिली। जब घटनास्थल पे पहुंचा गया तो वहां पे एक लड़की की डेड बॉडी पड़ी थी, जिसको देख के लग रहा था कि वो पंद्रह सोलह वर्ष की है। कुछ देर बाद उस लड़की की पहचान भी हो गई, वो यहीं लोकल गांव की ही रहने वाली है। उसके पिता ने उसकी पहचान की है और अभी तक शरीर में कोई जहरा चोट के निशान नहीं आए हैं। इसमें आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है।